Study with smartness में आपका बहुत बहुत स्वागत है। Study with smartness की ओर से आप सभी को स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक बधाई। दोस्तों, देश का चौहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस आज मनाया गया है और मोदी जी ने लाल किले की प्राचीर से देश के नागरिकों के लिए क्या बड़े ऐलान किए हैं तो आज हम इस वीडियो में जानेंगे। ये जानने के लिए आप हमारे वीडियो पर कंटिन्यू बने रहें। तो चलिए जानते हैं क्या ऐलान किया है मोदी जी ने। मोदी जी ने आज छियासी मिनट का भाषण लाल किले की प्राचीर से दिया है। उसमें आत्मनिर्भर भारत का संकल्प लिया है। उन्होंने आत्मनिर्भर शब्द का यूज़ तीस बार प्रयोग किया है। उन्होंने यह भी कहा है कि कोरोना इतनी बड़ी विपत्ति नहीं है कि जो आत्मनिर्भर के संकल्प को रोक पाए। उन्होंने आत्मनिर्भर के अलावा कोरोना संकट, आतंकवाद, रिफॉर्म, मध्यम वर्ग और कश्मीर का विशेष रूप से ज़िक्र किया है। उन्होंने कोरोना से जान गंवाने वाले परिवारों के प्रति संवेदनाएँ जताई हैं। कोरोना वैक्सीन बनाने की पूरी तैयारी के बारे में क्या बताया है, चलिए जानते हैं। कोरोना की वैक्सीन कब तैयार होगी, यह एक बड़ा सवाल है देश के लिए। हमारे वैज्ञानिक ऋषि मुनियों की तरह जी जान से जुटे हुए हैं, वे कड़ी मेहनत कर रहे हैं। भारत में एक दो नहीं बल्कि तीन तीन वैक्सीन टेस्टिंग के अलावा अलग अलग चरण में है। जब वैज्ञानिकों हरी झंडी मिलेगी तो बड़े पैमाने पर प्रोडक्शन होगा, इसकी तैयारियाँ पूरी कर दी गई हैं। हर भारतीय तक वैक्सीन कम से कम समय में कैसे पहुँचे, इसका खाका भी तैयार किया गया है। मोदी जी ने सातवीं बार लाल किले से झंडा फहराया है। इन्होंने अटल जी को भी पीछे छोड़ दी, छोड़ दिया है। और हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू अभी तक सर्वाधिक बार लाल किले की प्राचीर से झंडा फहराने वाले प्रथम प्रधानमंत्री रह चुके हैं। तो चलिए इस पिक्चर में हम देख लेते हैं कि इन्होंने कितनी बार झंडा फहराया। राजीव गांधी जी ने पाँच बार, नरसिम्हा राव ने पाँच बार, अटल बिहारी वाजपेयी ने छह बार, नरेंद्र मोदी जी ने सात बार, मनमोहन सिंह जी ने दस बार, इंदिरा गांधी जी ने सोलह बार और जवाहरलाल नेहरू जी ने सत्रह बार झंडे फहराए। हमारे दो ऐसे प्रधानमंत्री हैं जिन्हें लाल किले की प्राचीर से कभी झंडा फहराने का मौका नहीं मिला है, वो हैं गुलजारी लाल नंदा और चंद्रशेखर। आज शौर्य सम्मान भी दिया गया है। पैंतीस पचपन, सॉरी, पचपन आतंकियों को ढेर करने वाले सीआरपीएफ के नरेश कुमार को सातवीं बार वीरता पुरस्कार दिया गया। ये आप इनकी तस्वीर देख सकते हैं, ये नरेश कुमार जी हैं।
और मरणोपरांत कीर्ति चक्र से जम्मू कश्मीर पुलिस के हेड कांस्टेबल अब्दुल रशीद कलस को दिया गया है। बाटला हाउस मुठभेड़ में शहीद हुए दिल्ली पुलिस के निरीक्षक मोहन चंद्र शर्मा को भी मरणोपरांत सातवीं बार वीरता पुरस्कार दिया गया है। ये शौर्य सम्मान से सम्मानित हुए हैं। मोदी जी ने मेक इन इंडिया के साथ मेक फॉर वर्ल्ड को भी आगे बढ़ाने का फैसला किया है। डिजिटल हेल्थ मिशन के लिए क्या कहा है, चलिए जानते हैं। हेल्थ सेक्टर में आज से बहुत बड़ा अभियान शुरू होने जा रहा है। आज से नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन की शुरुआत हो रही है। भारत के हेल्थ सेक्टर में यह नई क्रांति लाएगा। हर भारतीय को हेल्थ आईडी दी जाएगी। यह उसके खाते की तरह काम करेगी। आपकी बीमारी किस डॉक्टर ने क्या दवा दी, क्या रिपोर्ट दी, ये सारी जानकारी इसमें शामिल की जाएगी। पैसा जमा करना हो या अस्पताल में पर्ची बनवाने की भागदौड़ हो, अब इससे मुक्ति मिलेगी। उत्तम स्वास्थ्य के लिए हर नागरिक सही फैसले कर पाएगा। महिलाओं के लिए क्या कहा है मोदी जी? भारत में महिला शक्ति को जब जब अवसर मिले तो उन्होंने देश को नई मजबूती दी है। आज देश प्रतिबद्ध है। आज भारत में महिलाएं कोयले की खदानें में काम कर रही हैं तो देश की बेटियां फाइटर प्लेन उड़ाकर आसमान की बुलंदियों को चूम रही हैं। आज देश की सेनाओं में महिलाओं को कॉम्बैट रोल में शामिल किया जा रहा है। तीन तलाक के कारण पीड़ित मुस्लिम बहनों को भी हमने इससे आज़ादी दिलाई है। कई बड़ी बातें भी कही हैं। नई शिक्षा नीति को लेकर क्या कहा है? आत्मनिर्भर भारत और आधुनिक भारत के निर्माण में देश की शिक्षा का बहुत बड़ा महत्व है। इसी सोच के साथ देश को तीन दशक के बाद नई राष्ट्रीय शिक्षा नीति को देने में हम सफल रहे। ये शिक्षा नीति हमारे बच्चों को जड़ से जोड़ेगी, लेकिन साथ साथ एक ग्लोबल सिटीजन बनाने का भी सामर्थ्य देगी। राष्ट्रीय शिक्षा नीति में नेशनल रिसर्च फाउंडेशन पर बल दिया गया है। इससे देश को आगे ले जाने में ताकत मिलेगी और कोरोना काल में ऑनलाइन क्लासेस का कल्चर बन गया है, यह भी बात बताई। एफडीआई रिकॉर्ड में क्या बढ़ोतरी की गई? बीते वर्ष भारत में एफडीआई ने अब तक के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। बीते वर्ष भारत में एफडीआई 18 परसेंट बढ़ा। इसलिए कोरोना काल में दुनिया की बड़ी बड़ी कंपनियां भारत की ओर रुख ले रही हैं। ये अच्छी बात है हमारे लिए। ये विश्वास ऐसे ही पैदा नहीं हुआ, ऐसे ही दुनिया मोहित नहीं हुई है। इसके लिए भारत ने अपनी नीतियों और अपने लोकतंत्र की मजबूती पर काम किए हैं। उसने यह विश्वास जगाया है। मध्यम वर्ग किस तरह मजबूत हुआ, ये भी बात कही है कि भारत का मध्यम वर्ग दुनिया में अपना डंका बजा रहा है। मध्यम वर्ग को जितने अवसर मिलते हैं वह उतनी बड़ी ताकत के साथ उभरकर सामने आता है। Is of living का सबसे बड़ा फायदा अगर किसी को होगा तो मध्यम वर्ग परिवारों को होगा। हवाई जहाज़ों की टिकटें सस्ती होना, इंटरनेट मिलना, इन चीज़ों से मध्यम वर्ग की ताकत बढ़ेगी। उसका सपना अपना घर बनाने का होता है। होम लोन अब सस्ते होंगे, उसे छह लाख रुपए तक छूट मिल जाती है। गरीब परिवारों ने पैसे लगाए लेकिन योजनाएं पूरी नहीं होने से उन्हें घर नहीं मिल रहा था।
25 करोड़ रुपए का फंड इसके लिए बनाया गया है। तो दोस्तों, आज ये थे मोदी जी के बड़े ऐलान और अब तक जो हुआ, ये सारी बातें इसमें बताई गई हैं। ये वीडियो आपको कैसा लगा, आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट्स करें। Thanks for watching. जय हिंद।